तो आखिरकार प्रधान जी पर गोली चलवाई किसने और क्या इसका सीजन 4 आएगा, नहीं आएगा, और आएगा तो कब तक आएगा और उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, इसी पर बात करेंगे पूरी तरीके से इस वीडियो में और Ending Explained करेंगे पंचायत के सीजन 3 का। लेकिन उससे पहले अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लीजिए, क्योंकि इसमें भर भर के स्पॉइलर होने वाले हैं। तो पूरे सीजन की बात ना करते हुए डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं कि आखिरकार अंत में हुआ क्या। आपको बता दूं कि सचिव जी के पेपर था, एग्जाम था, उसके लिए सभी लोग उनको बस पकड़वाने एक तरीके से आते हैं। वहां पर सरप्राइज एंट्री होती है बाइक सवार की, जिसपे दो बंदे बैठे हुए रहते हैं और वो दे दनादन गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं प्रधान जी पर, सचिव जी पर, प्रहलाद जी पर और वहां पे विकास पर। पहली बार में तो वो सभी लोग बच जाते हैं, ऐसा लगता है कि बाइक सवार चले गए हैं, लेकिन वो वापस आते हैं। प्रहलाद और विकास जी उनको सचिव जी को बस में बिठा देते हैं और ऐसा दिखाने की कोशिश करते हैं कि हम लोग संभाल लेंगे, लाइक वो चले जाते हैं। लेकिन इसके बाद कॉल जब आता है तो वो गन पॉइंट पर होते हैं प्रधान जी और वहाँ पे विकास बोलते हैं कि हम लोग बिल्कुल सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप जाइए पेपर दीजिए। वहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि गोली चल गई है और प्रधान जी के कंधे पर गोली लगती है, वहाँ पे अस्पताल में भर्ती होते हैं। लेकिन ये सबसे बड़ा सवाल था, अस्पताल में प्रधान के देखने के लिए प्रधान जी को वहाँ पे विधायक भी आते हैं। तो क्या एक तरीके से ये उनके तरफ से कहना कि मैंने गोली नहीं चलवाई है, क्या ये सच है? तो आखिरकार विधायक ने जब गोली नहीं चलाई तो आखिरकार गोली चलवाई किसने? तो सबसे पहला जो शक जाता है, यानी जो सबसे पहला व्यक्ति आता है, नो डाउट वो विधायक जी ही हैं, क्योंकि सीजन 3 में हमने देखा कि किस प्रकार से दोनों खुलकर सामने आते हैं और किस तरीके से, मतलब अगर किसी पर सबसे पहला शक जाएगा कि प्रधान जी पर गोली किसने चलवाई, तो नो डाउट वो विधायक ही हो सकता है। आखिरकार उन्होंने अंत में कहा कि मैंने गोली नहीं चलवाई है, लेकिन उस पर विश्वास करना ये आपके ऊपर है कि आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। देखिए दूसरा पॉइंट, वैसे तो ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, ऐसे हो सकता है नहीं हो सकता, ये अलग बात है। दो, क्या वो डेढ़ पसली आपको याद है जिनको कबूतर के मालिक को मारने के लिए भेजा जाता है विधायक जी की तरफ से, नहीं मार पाते हैं, वहाँ पे कबूतर का मालिक भाग जाता है। वहाँ से वो जब आते हैं तो उनको बहुत बेइज्जती का सामना करना पड़ता है विधायक की तरफ से, उनको गाली देकर घर से निकाल दिया जाता है। तो शायद वो हवाबाजी के चक्कर में कह सकते हैं ऐसा कि शायद वो हेलमेट पहनकर अपनी पहचान छुपाकर वो शायद प्रधान जी को मारने एक तरीके से आए हैं, वही दो लड़के हो सकता है। लेकिन आपके ऊपर है, क्या आप मानते हैं कि ऐसा हो सकता है? क्योंकि हवाबाजी के चक्कर में दोनों को जानते थे हम कि वो कितनी हवाबाजी के चक्कर में, तो शायद ऐसा हो सकता है कि कहीं से गन के गन लाए हों और वो एक तरीके से कर सकते हों, ये आपके ऊपर है। तीसरा पॉइंट ये है कि आखिरकार गोली किसने चलवाई, तो तीसरा ये हो सकता है कि खुद प्रधान जी भी चलवा सकते हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, थोड़ा सा सरप्राइजिंगली है, लेकिन ऐसा हो सकता है क्योंकि गांव में इलेक्शन का माहौल था और ऐसे में पूरब पश्चिम के खेल में प्रधान जी फंसे हुए थे। ऐसे में हो सकता है कि वो सहानुभूति लेने के लिए अपने ऊपर गोली चलवाएं और उस के आधार पर वो थोड़ी सी सहानुभूति ले सकें, तो शायद ऐसा हो सकता है कि वो अपने ऊपर गोली चलवा सकते हैं। चौथे और आखिरी कह सकते हैं कि पॉइंट में एक सांसद आपको याद होगा जहां पे एक कॉल पर उनको दिखाया जाता है, थोड़ा सा ही क्लिप था, थोड़ा सा ही स्क्रीन टाइम था उनका। सीजन 4 में शायद वो आपको ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं, लेकिन संसद जी हो सकते हैं कि शायद सांसद उन पर गोली चलवा सकते हैं, शायद वो विधायक जी के पक्ष में या प्रधान जी के पक्ष में। प्रधान जी के पक्ष में इसलिए कि उनको चुनाव में सहानुभूति पाने के लिए, और विधायक के पक्ष में इसलिए क्योंकि उनके विधायक शायद जाहिर सी बात है पालतू कुत्ते की तरह था, उनके इस्तेमाल के लिए आपको हो सकता है कि शायद वो प्रधान जी पर गोली चला सकते हैं। और एक और बड़ा सवाल कि क्या सीजन 4 आएगा नहीं आएगा, तो जी हाँ बिल्कुल आएगा सीजन 4। भाई साहब इंडिया का सबसे पसंदीदा शो बन गया है, लोग इसे पसंद कर रहे हैं, तो मेकर क्यों नहीं चाहेंगे कि इसका सीजन दर सीजन आता रहे। तो जाहिर सी बात है सीजन 3 खत्म हुआ है, सीजन 4 जरूर आएगा इसका। सीजन 4 में आखिर हमें क्या देखने को मिलेगा, तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आपको बता दूं, देखिए चुनाव का माहौल है, इलेक्शन का ऐलान हो गया है गाँव में, पूरा एक तरीके से कह सकते हैं कि पॉलिटिक्स का माहौल होगा और पूरा सीजन 4 चुनाव कैसे होंगे, किस तरीके से होंगे और चुनाव के नतीजे क्या होंगे, इस पर ही आधारित रहेगा। तो ये था पूरा एक्सप्लेनेशन। अगर आपको कुछ डाउट है, अगर आपकी कुछ फैन थ्योरीज हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।